डियर फ्रेंड्स, इस Online English Classes में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे यूज ऑफ वर्थ, यानी प्रेजेंट में वर्थ का प्रयोग कैसे किया जाता है। बहुत ही आसान सा तरीका है, ध्यान से समझिए। दोस्तों, वर्थ का हिंदी में मतलब होता है लायक है, योग्य है या फिर काबिल है। यानी इस प्रकार के हिंदी के वाक्यों के अंत में पहचान के तौर पर लायक है, योग्य है या फिर काबिल है इत्यादि शब्द आते हैं। अगर किसी भी हिंदी के सेंटेंस के अंत में <clears throat> लायक है या फिर योग्य है या फिर काबिल है, इस तरह के शब्द दिए हुए हैं तो उसमें हम वर्थ का यूज करते हैं। दोस्तों, जैसे एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझाया गया है, पहले तुम हमारे साथ बैठने लायक नहीं हो। You are not worth sitting with us. You are not, तुम नहीं हो, वर्थ योग्य नहीं हो, लायक नहीं हो, काबिल नहीं हो, सिटिंग विद अस हमारे साथ बैठने के। इस तरह से इस प्रकार के वाक्यों की इंग्लिश होती है। दोस्तों, पहले हम इसके स्ट्रक्चर के बारे में बात करेंगे कि इस प्रकार के वाक्य किस तरह से बनते हैं। दोस्तों, इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, यानी सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, कर्ता, और सब्जेक्ट के बाद में इज एम आर यानी बी वर्ब, और बी के रूप प्रेजेंट में काम में लेते हैं इज एम आर। अगर सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर है, ही, सी, इट या कोई एक नेम यानी सिंगुलर सब्जेक्ट, तो इज, यदि सब्जेक्ट आई है तो एम, और plural subject you, we, they या कोई भी प्लूरल सब्जेक्ट के साथ में आर काम में लिया जाता है। और इज एम आर के बाद में वर्थ, और वर्थ के बाद हमेशा मेन वर्ब की first form plus I N G काम में ली जाती है, और मेन वर्ब की first form plus I N G के पश्चात ऑब्जेक्ट काम में आता है। इस प्रकार के अफर्मेटिव सेंटेंस बनाने का पैटर्न। फिर हम नीचे नेगेटिव सेंटेंस बनाने का तरीका भी सीखेंगे। सबसे पहले Worth का प्रयोग अफर्मेटिव सेंटेंस में कैसे किया जाता है ये सीखेंगे। तो दोस्तों, इसका पैटर्न यही है। सबसे पहले सब्जेक्ट का यूज करें, सब्जेक्ट के बाद में is M R और is M R के बाद में Worth Worth के बाद में वर्ब की first form plus I N G और उसके पश्चात ऑब्जेक्ट, और ऑब्जेक्ट के पश्चात अदर वर्ड यानी कोई अन्य शब्द हो तो वे भी आते हैं। दोस्तों, इसको हम नीचे कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, उनके माध्यम से सीखने की कोशिश करेंगे। पहला सेंटेंस, वह दिल्ली में रहने के लायक है। वाक्य को ध्यान से देखिए, हिंदी का वाक्य है, उसके अंत में लायक है। मैंने आपको बताया था इस प्रकार के हिंदी के वाक्यों के अंत में पहचान के तौर पर लायक है, योग्य है, काबिल है इत्यादि शब्द आते हैं। तो इसमें भी लायक है दिया हुआ है। तो सबसे पहले क्या आएगा, सब्जेक्ट आता है, और सब्जेक्ट क्या है, वह ही, और सब्जेक्ट के पश्चात बी वर्ब, और बी के रूप प्रेजेंट में काम में लिए जाते हैं is M R. यहाँ पर सब्जेक्ट है ही, थर्ड पर्सन सिंगुलर, तो थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ में इस काम में लेंगे, और इसके बाद में Worth, और Worth के बाद में मेन वर्ब की first form plus I N G, और मेन वर्ब है वाक्य में रहना, लिव, और लिव के I N G लग गया दें तो फिर होता है लिविंग, और फिर अदर वर्ड में आ गया दिल्ली में, in Delhi. He is worth living in Delhi. वह दिल्ली में रहने के लायक है, या वह दिल्ली में रहने के काबिल है, या वह दिल्ली में रहने के योग्य है। दोस्तों, अगला सेंटेंस है, तुम बच्चों को पढ़ाने के लायक हो। इस वाक्य के अंत में भी क्या दिया हुआ है, लायक हो। तो इसका भी इंग्लिश इसी तरह से बनाएंगे। सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, सब्जेक्ट है तुम, यू, और यू के साथ में आर काम में लिया जाता है, और आर के बाद में Worth Worth के बाद में first form plus I N G. वाक्य में वर्ब क्या है, पढ़ाना, टीच मीन्स पढ़ाना, तो teach plus I N G teaching, और उसके पश्चात ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट है बच्चों को, the students. You are worth teaching the students. तुम बच्चों को पढ़ाने के लायक हो, या तुम बच्चों को पढ़ाने के योग्य हो या काबिल हो। दोस्तों, इसी तरह से सेंटेंस नंबर थ्री है, तुम मेरे साथ रहने के लायक हो। इस वाक्य के अंत में भी क्या है, लायक हो।
तो इसका भी उसी पैटर्न से बनेगा। सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा और इस वाक्य का भी सब्जेक्ट है यू, तुम, और यू के पश्चात इज एम आर, यू के साथ में आर आएगा, आर के पश्चात वर्थ और वर्थ के पश्चात first form plus I N G, और मेन वर्ब है इसमें रहना लिव, तो लिव के I N G लगाने पर लिविंग बनता है, तो लिविंग। और मेरे साथ, तो अदर वर्ड में आ गया with me. You are worth living with me, तुम मेरे साथ रहने के योग्य हो, लायक हो या फिर काबिल हो। दोस्तों इसी तरह से हम इसमें नेगेटिव सेंटेंस यानी नेगेटिव सेंटेंस में वर्थ का प्रयोग कैसे करें, ये भी हम आज इस वीडियो के माध्यम से सीखेंगे। दोस्तों तरीका वही है, सिर्फ इज एम आर के बाद में नोट लगाना है। यानी नेगेटिव सेंटेंस बनाने का तरीका क्या होता है, पहले सब्जेक्ट आता है और सब्जेक्ट के बाद में हेल्पिंग वर्ब आती है और हेल्पिंग वर्ब के पश्चात नोट आता है। तो इसी तरह से इस प्रकार के वाक्यों में भी इज एम आर के बाद में नोट लगेगा। तो इसका स्ट्रक्चर क्या है नेगेटिव सेंटेंस बनाने का, सबसे पहले सब्जेक्ट और सब्जेक्ट के पश्चात is am are, is am are के बाद में नॉट और नॉट के बाद में वर्थ और वर्थ के बाद में मेन वर्ब की first form plus I N G और मेन वर्ब की first form plus I N G के बाद में ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के बाद में अदर वर्ड हो तो आएंगे। जैसे सेंटेंस नंबर फर्स्ट है, वह दिल्ली में रहने के लायक नहीं है। वह दिल्ली में रहने के लायक नहीं है। उसी का हम नेगेटिव सेंटेंस बनाएंगे। तो सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, सब्जेक्ट है ही, ही के पश्चात इज और इज के बाद में नोट, नोट के बाद में वर्थ और वर्थ के बाद में मेन वर्ब की first form plus I N G का में लेंगे और उसके पश्चात अदर वर्ड में है दिल्ली में, तो इन दिल्ली। तो इसका इंग्लिश में क्या होगा, he is not worth living in Delhi. वह दिल्ली में रहने के लायक नहीं है, काबिल नहीं है। दोस्तों इसी तरह से सेंटेंस नंबर टू, तुम बच्चों को पढ़ाने के लायक नहीं हो। तुम बच्चों को पढ़ाने के लायक नहीं हो। इस वाक्य के अंत में भी क्या है, लायक नहीं हो। तो ये इसमें वर्थ का यूज होगा, लेकिन ये नेगेटिव सेंटेंस नोट का यूज होगा।
तो सबसे पहले सब्जेक्ट तुम, यू, यू के पश्चात आर, आर के पश्चात नोट और नोट के बाद में वर्थ, और वर्थ के पश्चात मेन वर्ब की first form plus I N G teaching, उसके पश्चात object the students. You are not worth teaching the students, तुम बच्चों को पढ़ाने के योग्य नहीं हो, काबिल नहीं हो। इसी तरह से सेंटेंस नंबर थ्री, तुम मेरे साथ रहने के लायक नहीं हो। ये भी नेगेटिव सेंटेंस है, तो उसको भी उस तरीके से सबसे पहले सब्जेक्ट you, subject के पश्चात यू के साथ आर और आर के बाद में नॉट, और नॉट के बाद में वर्थ, और वर्थ के बाद में मेन वर्ब की first form plus I N G, और उसके पश्चात अदर वर्ड में मेरे साथ, तो with me. You are not worth living with me, तुम मेरे साथ रहने के लायक नहीं हो या तुम मेरे साथ रहने के योग्य या काबिल नहीं हो। दोस्तों, इस तरह से अपन वाक्यों में और वर्थ का प्रयोग करते हैं। बहुत ही आसान सा तरीका है। एक बार संक्षेप में फिर से देखिए। वर्थ और दोस्तों प्रेजेंट में वर्थ का हिंदी में मतलब होता है लायक है, योग्य है, काबिल है। इस प्रकार के सेंटेंस बनाने का तरीका तरीका दोस्तों क्या होता है, सिंपल सेंटेंस बनाने का तरीका क्या है, सबसे पहले सब्जेक्ट आता है और सब्जेक्ट के पश्चात बी वर्ब, और बी वर्ब के प्रेजेंट में रूप काम में लिए जाते हैं इज, एम, आर. उसके पश्चात वर्थ आता है, वर्थ के पश्चात मेन वर्ब की first form plus I N G और उसके पश्चात ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट के बाद में अदर वर्ड काम में लिए जाते हैं, जैसे कि कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं। और इसी तरह से अगर इसका नेगेटिव में यूज करें तो सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, सब्जेक्ट के बाद में is, am, are plus not, और नॉट के पश्चात वर्थ, वर्थ के पश्चात first form plus I N G, फिर ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट के बाद में अदर वर्ड यदि हो तो। दोस्तों ये आज हमने इस वीडियो के माध्यम से वर्थ का प्रयोग करना सीखा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Have a nice day.